न्यूरोथेरेपी का एक नया नाम, बिना कोई दवा, बिना कोई ऑपरेशन, बिना कोई इंजेक्शन के लम्हों में शिफा पाई।
SACH NEWS के खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। आज की सबसे बड़ी खबर आ रही है, पटाखा फैक्ट्री में ब्लास्ट होने से आग बुझाने के बाद भी हो रहे धमाके, मलबे और धमाकों दबे होने की आशंका है। पटाखा फैक्ट्री में आग बुझाने के बाद मलबे में ब्लास्ट होने के बाद अफरा तफरी मच गई। अधिकारियों के साथ ही ग्रामीणों ने भागकर जान बचाई। आग बुझ जाने के बाद भी लोग मौके पर पहुंच गए थे। इसी दौरान बम ब्लास्ट दोबारा हो गया। भरवारी में पटाखा फैक्ट्री में आग लगने से दहशत का माहौल हो चुका है। आग पर काबू काबू पाने के बाद भी फैक्ट्री के अंदर धमाके हो रहे हैं। इससे मौके पर अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। हादसे में अब तक सात लोगों की मौत की होने की जानकारी सामने आ रही है। आग बुझाने के लिए कौशाम्बी के अलावा फतेहपुर के खागा से भी दमकल की गाड़ियां मंगाई गई हैं। सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे घटना के बाद कई थानों की पुलिस और दमकल गाड़ी मौके पर वहां पहुंची। हादसे के इस माहौल को देखते हुए ईडीजी प्रयागराज जॉन भानु मौके पर वहां पर पहुंच गए हैं। एसपी कौशाम्बी ने हादसे का जायजा लेने के बाद चार लोगों की मौत की कंफर्मेशन करी है। आग बुझाने का काम दोपहर दो बजे के बाद तक जारी रहा है। एक वक्त जब लगा जब आग पूरी तरह बुझ गई थी। फैक्ट्री में पुलिस अधिकारियों के साथ ही बड़ी तादाद में ग्रामीण लोग पहुंचे। इसी दौरान मलबे के ढेर में से फिर से ब्लास्ट हो गया, जिससे अफरा तफरी मच गई। एक के बाद एक दो धमाके होने से भगदड़ मच गई। अधिकारियों के साथ ही बाकी लोगों ने भागकर अपनी जान बचाई। माना जा रहा है कि मलबे में अभी तक बम ब्लास्ट में दबे हो सकते हैं लोग, जो कि अभी खतरा बता सकते हैं। बात अगर अब करें दूसरी बड़ी खबर की तो वो कासगंज ट्रैक्टर ट्रॉली एक्सीडेंट की आ रही है। तेईस की मौत, बेयरिंग टूटने से तेईस जिंदगियों की सांसों पर फुल स्टॉप। ट्रैक्टर के ब्रेक पेडल का भी नहीं लगा था लॉक। मामला आ रहा है कासगंज का, जहां पर दर्दनाक हादसा हुआ। पूर्णिमा पर एटा से कसा गांव के बच्चे का मुंडन संस्कार कराने के लिए कासगंज से कादरगंज गंगा घाट जा रहे लोगों की ट्रैक्टर ट्रॉली बेयरिंग टूटने से तालाब में पलट गई थी। हादसे में आठ बच्चे, आठ औरतें और तेईस लोगों की मौत हो गई थी, जबकि नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। ट्रैक्टर ट्रॉली का सफ़र कितना खतरनाक होता है, ये सैटरडे को कासगंज में हुए ट्रैक्टर ट्रॉली की दुर्घटना में ख़त्म हो गया। ट्रैक्टर के साथ जुड़ी ट्रॉली से एक पहिए की बेयरिंग टूटना और चालक का दोबारा ब्रेक लगाना जाने तेईस जिंदगियों की सांसों पर फुल स्टॉप लगा गया। बताया ये जा रहा है कि इसमें नया खुलासा हुआ है कि असल में ट्रैक्टर के ब्रेक पेडल का लॉक भी नहीं लगा था, जिस वजह से यह हादसा सामने आया है। चालक सत्येंद्र को जब इसका एहसास हुआ तो उसने तुरंत ही ट्रैक्टर के ब्रेक लगाए, लेकिन ब्रेक के पेडल का लॉक निकला हुआ था, जिसके बाद एक पहिए का ही ब्रेक लगा और ट्रैक्टर सड़क पर घूमते तालाब में गिरकर पलट गया। अगर ट्रॉली की बेयरिंग सही होती तो ये नहीं टूटता और ब्रेक भी नहीं लगाने पड़ते। बेयरिंग टूटने पर ब्रेक लगाना ही ट्रैक्टर ट्रॉली को होने की वजह बन गई और तेईस लोगों की ज़िंदगियों का भी उनके मुंह में समा गई।
बात अगर करें तीसरी बड़ी खबर की तो वह संदेश खाली से आ रही। संदेश खाली जा रही फैक्ट फाइटिंग टीम को रोका गया है। हंगामे के बाद पुलिस ने सभी सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस द्वारा रोके जाने से फैक्ट फाइटिंग टीम के सदस्य नाराज होकर मौके पर ही धरने पर बैठ गए। हंगामे के बाद पुलिस ने फैक्ट फाइटिंग टीम के सभी सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद सभी को कोलकाता के पीएचक्यू लाल बाजार पुलिस स्टेशन ले जाया गया। संदेश खाली में पीड़ितों से मिलने के लिए फैक्ट फाइटिंग जो कि जांचने वाली टीम होती है, टीम बंगाल दौरे पर थी, लेकिन पुलिस ने टीम को संदेश खाली पहुंचने से पहले ही रोक दिया। इसके विरोध में वो लोग धरने पर बैठ गए। हंगामे के बाद जब पुलिस ने सदस्यों को गिरफ्तार करा तो उसके बाद वो हाईकोर्ट के पूर्व chief justice L Narasimha Reddy कर रहे हैं। पुलिस ने संदेश खाली में धारा 144 लागू होने का हवाला देकर फैक्ट फाइटिंग को रोका है। पुलिस ने टीम को बोझेरहाट इलाके में रोका और फिर हंगामे के बाद वहीं से गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद फैक्ट फाइटिंग टीम के सदस्यों को कोलकाता के पुलिस स्टेशन ले जाया गया है। बताया जा रहा है कि पुलिस कानून अपने हाथ में ले रही है, ऐसा उनका कहना है। बात अगर अब करें बिहार की तो पति को रोड से लहूलुहान करके बॉयफ्रेंड के साथ फरार हुई बीवी, दो लाख के जेवरात भी ले गई। बिहार के बांका में पति पर जानलेवा हमला करके पत्नी ने घर में रखे गहनों को अपने प्रेमी के साथ लेकर फरार हो गई। गंभीर रूप से घायल शख्स ने पुलिस को आवेदन देकर इसकी शिकायत दर्ज कराई है। पति ने बताया कि अचानक एक शख्स घर के अंदर आया और पत्नी के साथ मिलकर अचानक मेरे ऊपर लोहे की रॉड से ताबड़तोड़ जानलेवा हमला कर दिया। एक गांव में पति पर जानलेवा हमला करके पत्नी ने घर में रखे गहने को लेकर अपने प्रेमी के साथ फरार होने का मामला आ रहा है। गंभीर रूप से घायल शख्स ने पुलिस को इख्तला कर दी है। बताया जा रहा है कि इस हमले में उसका सर फटा और गंभीर रूप से जख्मी हो गया। शोर मचाने पर बीवी और उसके प्रेमी ने मिलकर घर में रखे दो लाख के गहने साथ में लेकर फरार हो गए। बताया जा रहा है गंभीर रूप से घायल पति को भागलपुर मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया गया है और इस मामले में केस दर्ज करने के बाद कानूनी कार्यवाही की जाएगी। बाकी की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SACH NEWS।
Ghazi kidney centre and multi speciality hospital, गुर्दे और बवासीर के इलाज का 40 साल मशहूर हॉस्पिटल, जहां हजारों पेशेंट्स क्योर हो चुके हैं। Doctor Husaini international national award winner और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेर खिदमत। गुर्दे के तमाम अमराज का मुकम्मल ट्रीटमेंट किया जा रहा है। गुर्दे फेल हो चुके हों, डायलिसिस करवा रहे हों, याद रखिए डायलिसिस कोई इलाज नहीं, इससे एक फीसद भी गुर्दे रिकवर नहीं होते। हाँ, डायलिसिस टेम्पररी रिलीफ दे सकता है, लेकिन हमारे ट्रीटमेंट से गुर्दे फिर से फंक्शन में आ सकते हैं। गुर्दे श्रिंक हो गए हों या सिस्ट हो, गुर्दे की पथरी हो, कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो या पाइल्स यानी बवासीर, चाहे ब्लीडिंग हो या कोम, बगैर ऑपरेशन मुकम्मल क्योर ट्रीटमेंट का एक ही centre, Ghazi kidney centre, D L R L main road, opposite Vikas high school, Chandrayangutta, Hyderabad. Cell double nine double six nine three zero eight two four या nine three nine one three two six two six one.